दोस्तों, आज मैं बनाने वाली हूँ एकदम अलग रेसिपी जो कि है paneer tikka square. और आज हम इस paneer tikka square को बनाएंगे घर के रखे हुए सामान के साथ, जो कि हमारे घर में इजीली अवेलेबल हो जाते हैं। रेसिपी शुरू करने से पहले आप लोगों से मेरी एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और रेसिपी को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल बटन को भी दबा दीजिए, जिससे आने वाली रेसिपी का नोटिफिकेशन आप लोगों से मिस ना हो। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। Paneer tikka square बनाने के लिए एक बाउल में डालेंगे हम तीन चम्मच दही और साथ ही साथ इसमें डाल देंगे तीन चम्मच बेसन, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। कश्मीरी लाल मिर्च से कलर अच्छा आता है और ये जो कश्मीरी लाल मिर्च है ये हल्की सी तीखी भी है। एक चौथाई चम्मच वाइट सॉल्ट, आधा चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच कसूरी मेथी, एक चौथाई चम्मच काला नमक। सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिला लेना है और मिलाने के बाद ये देखिए पेस्ट यहाँ पर हमारा बन गया है और ये पेस्ट एकदम थिक है, ये देखिए। अब हम इसमें डाल देंगे एक कप छोटे-छोटे टुकड़ों में कटा हुआ paneer, आधी कटी हुई शिमला मिर्च, एक बारीक कटी हुई प्याज। मिला लेंगे सबको अच्छे से। तो ये यहाँ पर हमारी सब्जियाँ और paneer अच्छे से मैरिनेट हो गया है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की ओर। अब एक कढ़ाई में चार चम्मच तेल डालकर हम तेल को अच्छे से गर्म कर लेते हैं। तेल अच्छे से गर्म हो गया है तो तेल में डाल देंगे मैरिनेट किया हुआ paneer और सब्जियाँ और सारी चीज़ों को हमें इस तरीके से चलाते हुए लगभग दो मिनट तक अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो जब तक हमारी सब्जियाँ फ्राई हो रही हैं तो हम ब्रेड रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये छः स्लाइस ब्रेड के लिए हैं और ब्रेड को हमें किनारे किनारे से स्क्वायर शेप में काट लेना है। तो ब्रेड के बीच के हिस्से को हम इस तरीके से काटेंगे और काटते हुए इसको हम निकाल देंगे। ये देखिए, तो हमें यहाँ पर ये बीच में कटा हुआ इस तरीके का स्क्वायर बनाना है और इस कटे हुए स्क्वायर को रख देंगे हम दूसरी ब्रेड के ऊपर ऐसे। तो ऐसे ही हमें यहाँ पर इन चारों ब्रेडों को रेडी कर लेना है।
दो मिनट हो गए हैं, स्टफिंग यहाँ पर हमारी बन गई है।
तो फ्लेम को हम बंद करेंगे और चलिए चलते हैं और ब्रेड के अंदर स्टफिंग को भर लेते हैं।
स्टफिंग लगाने के बाद अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा कद्दूकस किया हुआ चीज़ डाल देते हैं। तो ये मोज़रेला पिज़्ज़ा वाला चीज़ है, आप किसी भी कंपनी के चीज़ का यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। और अब हम चीज़ के ऊपर थोड़ी थोड़ी सी लाल मिर्च इस तरीके से स्प्रिंकल कर देते हैं। तो ये एक एक चुटकी मैंने तीनों के ऊपर लाल मिर्च डाल ली है और अब हम इनको सेक लेते हैं। स्क्वायर को सेकने के लिए एक पैन में हम एक चम्मच बटर डालकर बटर को अच्छे से गर्म कर लेते हैं और थोड़ा सा पैन में हम इस तरीके से फैला देंगे। अब हम तैयार किए हुए स्क्वायर paneer tikka को पैन में रख देते हैं। तो ये मैं यहाँ पर एक बार में एक ही स्क्वायर सेक रही हूँ और पैन को करेंगे कवर और कवर करके इसको हम अच्छे से सेकने के लिए छोड़ देंगे। तो इसको हम तब तक सेकेंगे जब तक ये जो चीज़ है अच्छे से मेल्ट ना हो जाए और ब्रेड नीचे से थोड़ी सी क्रिस्पी ना हो जाए। फ्लेम को लो करेंगे और लो फ्लेम पे ही इसको हम अच्छे से सेकने के लिए छोड़ देंगे। यहाँ पर इसको सिकते सिकते पाँच मिनट हो गए हैं और आप ऊपर से इसका टेक्सचर देख सकते हैं कि चीज़ अच्छे से मेल्ट हो चुका है और नीचे से भी ब्रेड अच्छे से सिक चुकी है। तो इसको हम निकाल लेते हैं। तो इसी तरीके से हम बाकी के paneer tikka square भी सेक के रख लेते हैं। तो इसको बनने के बाद अब हम इसके कर लेंगे दो बराबर भाग। ये देखिए कितना बढ़िया इसका टेक्सचर आया है और जो हमने फिलिंग डाली है वो भी कितने अच्छे से दिख रही है। Paneer tikka square को खाएंगे हम टमाटो केचप के साथ। दोस्तों ये यहाँ पर हमारा फाइनली हो गया है स्क्वायर paneer tikka खाने के लिए तैयार। ये एकदम अलग रेसिपी है, तो इसको आप अपने घर में एक बार ज़रूर बनाएं और बनाने के बाद अपने सारे परिवार को खिलाएं। और एक कमेंट कमेंट बॉक्स में जाकर ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। इसी तरीके से मेरे साथ जुड़े रहिए, अपना सपोर्ट बनाए रखिए। मिलेंगे अगली नई रेसिपी में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, अपने परिवार का ध्यान रखिए। नमस्ते।